हेलो बत्यों कैसे आप लोग आप सभी लोग गोडविल इंटर कोलिक्स किर्थल बावगपत के यूट्यूब कैनल गोडविल लर्मर्स में आप सबी का स्वावत है मैं हूं सुरेंदर सिंग आज हम पढ़ेंगे इकाई ग्यारा का जो हमारा अलकोहल फिनोल और इथल का नाम कैसे लिखते हैं ठीक है सबसे पहले सबसे पहले सबसे पहले करते हैं नाम पत्ती में हम अलकोहल का नाम कराण अलकोहल के सांबने नाम अलकोहल क्या होते हैं हम अगर अलकेन में से एक हाड्रोजन हाटा देते हैं और OH समू जोड़ देते हैं तो अलकोहल बन जाता है वह आपको पता है ठीक है तो वही साम्मानय नाम होता है एलकिल समू के लिए हम वो मेथिल एथिल प्रोफिल ब्यूटिल जो는 हमें प्राफ्थ होता हुए लिखना है और OH के लिए हमने OH लगाना है ठीक है जैसे लिखा हुआ है अलकोहलों के साम्मानय नाम को विद्वन करने के लिए हाइड्रोक्सिल समू से जुड़े अलकेल समू के सामाने नाम के साथ अलकॉल सब्स जोड़ा जाता है सामाने नाम के साथ अगर हम लिख रहे हैं साधर नाम लिख रहे हैं तो अलकॉल लगा देंग बाद में जैसे CH3OH है तो इसको मैथिल अलकॉहल कहां देंगे सीधा आईउपी असी पद्धिती में कख्षा बारा के अनसार हम क्या करेंगे अलकॉहल का नाम लिखने के लिए अलकेन के अंग्रेजी में लिखे नाम के अन्ति सब्द ए में से ए हटा करके ओल पर लगा देते हैं उसे अलकॉल की वत्ति होती है, जो भी अलकॉल होता है, ठीक है, सबसे लंगी कार्बन सरंखला अगर हमारे पास है, तो उस तिरे से कार्बन सरंखला का नाम करण सुरू करते हैं, जो हारडोक्सिल समू के समीफ होती है, यानि कि जहां से जो कार्बन हारडोक्सिल समू यानि क तो नंबर पे लगा है तो टू ओल लिख देंगे तीन नंबर पे लगा है तो थ्री ओल लिख देंगे जिससे वे चुड़े होते हैं उसी तरीके से वही सामबाने नाम जो आपको इलेवेंट में पढ़ाए गए है उसी तरीक है तो टेटरा पांच है तो पेंटा इस तरीके से हम कर सकते हैं जैसे हमारे पास एक्जामपल है ओए च्छ तू च्छ तू ओए तो हमारा दो कार्बन है पहले कार्बन पर भी ओए दूसरे पर भी तो इसको नाम हो जाएगा एथेन वन कोमा टू डाइओ ठीक है इसके बाद अलकोलो का शामानय आयव़फेसी नाम उछन省 आप उसको देखते हैं चलो तरह से पहले यह भी होगा फिर आयवफेसर नाम होगा जैसे पहला एक्जामपल नाम है है मैथिल अलकोल इसमें IUP-C Nomenclature में इसको हम कहेंगे Methanol, Meth plus An plus Ol दूसरा एक्जामपल है दूसरा एक्जामपल है हमारा CH3, CH2, CH2, OH तो इसको N-Propyl Alcohol इसका साधर नाम है और इसका IUP-C नाम हुआ देखो One Carbon पे OH जुड़ा हुआ है तो Propane 1 Ol तीन Carbon के लिए Probe, Single Bond के लिए An और OH समों के लिए All और One आया हमारा One Carbon पे जुड़ा हुआ है इसके लिए ठीक है, Next Example CH3, CH, CH3, OH तो यह हमारा साधर नाम होगा इसका इसका नाम होगा Isopropyl Alcohol ठीक है, अब तुम देखो इसको Left side से सुरू करो है राइट साइड से सुरू करो है दोनों side से हमारा OH मध्य में आ रहा है तो इसको 2 नंबर पे है तो इसको लिखेंगे तीन कार्बन के लिए क्लिए क्लिए लगाते है प्रोप प्रोप प्लस एन और किते नंबर पे OH पे तो प्रोपेन 2 ओल हमारा हो जाएगा Next Example है हमारा चार कार्बन से OH जुड़ा है प्रसमस्थान पर तो इसको गहेंगे N-butyl alcohol इसका साधार नाम है और IP से नाम हो जाएगा इसका पहले कार्बन से जुड़ा है तो butane 1-ol but कितने कार्बन के लिए लगता है चार के लिए 1 पहले उस्थान पर जुड़ा हो जुड़ा हो है तो इसका साधार नाम है और आज पेसी नाम इसका हो जाएगा कितने कार्बन टोटल 4 तो 4 कार्बन के लिए क्या लगता है एथ मैथ प्रोप ब्यूट तो ब्यूट सिंगल वोंड है तो प्लस एन और कितने नमबर पे OH2 पे तो ब्यूटेन 2-0 हमारे इसका नाम है ठीक है नेक्स एक्जामपल हम देखते हैं CH3, CH, CH3, CH2, OH ठीक है अब देखो कहीं बार ऐसा होता है कार्बन की स्रंखला में से कोई स्रंखला निकली होती है कार्बन की हम उसको साइट, वो कहते हैं साइट चैन कहते हैं ठीक है अब उसमें साइट चैन को हम प्रोप्यल्किल समूब भाती लिखेंगे जैसे मारे एक एक एक्जामपल है तीन कार्बन की लंबिस रंखला है और दूसरे कार्बन से CH3 जुड़ा हुआ है पहले कार्बन से OH जुड़ा हुआ है तो कोई दिक्कत नहीं इसका सामाने नाम तो हो जाएगा आईसे ब्यूटिल अल्कोहल और आईउपेसी नाम हो जाएगा देखो, CH3 हो क्या कहते हैं मैथिल, तो किते नमबर में जुड़ा हो मैथिल, तो नमबर में तो हो जाएगा 2-Methyl-Propane तीन कार्बन के लिए प्रो, सिंगल बून के लिए एन और OH के लिए ओल लगेगा OH पहले नमबर में जुड़ा था Propane 1-O इसका नाम हो जाएगा 2-Methyl-Propane 1-O आई पेसी नाम में देखो नेक्स एक्जम्पल हमारा देखो ये एक्जम्पल, इंप्रोटेंट एक्जम्पल इसको बोले लिए Tristory Butyl Alcohol एक कारबन से 3 स्रंखलाई निकली हुए है तो तिरते एक बूतिल अलकोहल हो गए मैं तुमें उस बरगी करना बता आए था ठीक ओच दूसरे कारबन पर जुड़ागा कहीं सी भी आप काउंट करो महीं से दूसरे कारबन बैठेगा तो इसका नाम होजगा टू मैथिल प्रोपेन टू ओल देखो टू मैथिल अब कहीं से सुरुवात करो हम वन टू और थ्री तो टू मैथिल एक मैथिल साइड में बचता है यानिके उपर से ले लो सबसे उपर से तरंकला हो जहाँ सुरुवात है वन टू थ्री और टू पर क्या आगया तो टू मैथिल प्रोपेन टू ओल इसका नाम हो जाएगा इसके बात देखो और यानिके दो से दो जुड़ हुआ है तो इसको हम कहेंगे और इसका आई पर इस नाम हो जागा एथेन वन कोमा टू डाइओल एथेन वन टू डाइओल यह जो बोंडिंग इसमें दिख रही है हमारी ओएच वीच में यह ओकर के कार्बन से है इसका ध्यान रखना है ठीक है इसका साधार नाम हमें साधार नौ से गिल्स डॉल कहते है और अग्या हो जाएगा एकजन है तो हम इसको लिख देंगे साइकलो हैजेन प्लस वन ओल या सिद्धा लिख दो साइक्लो है देख wary यह देखो अब CH3 और OH जड़े हुए हैं पांच कार्बन वाली चक्रियस रंखला से तो अब CH3 में और OH में जो ज्यादा किरिया सील होगा उसको पहला नंबर देंगे हम तो पहला नंबर OH को दिया हमने दूसरा नंबर CH3 को दिया तो CH3 को क्या कहते हैं मैथिल तो 2 मैथिल और इसके बाद Phinol का नाम करने करते हैं देखो बेंजीन का सबसे स्लतम हईड्योक्सिल विट्पन फिनल है यह का सामान्य नाम तुदा IUPC द्वारा अनूमत नाम भी है मतलब Phinol को हम क्या कहते हैं Phinol ही कहते हैं चुकि Phinol की सच नामे बेंजीन वले होती है इसके परतिस्थ में और्थो अगर पहली और दूसरी सिचुएशन पर है तो हम और तो लगाएंगे मैटा है पहली और तीसरी पर है पहली और चोत्री पर हम इसमें नाम प्रियुक्त करेंगे ठीक है अब जैसे हमारा यह नाम है बैंजीन के ओपर और जुड़ गया तो इसका आयूपीसी नाम हो जाएगा इसका 2-methyl-phenol क्योंकि तुम्हें पता है OH में और CH3 में कौन ज्यादे की रसील है OH तो OH को पहला नंबर देंगे तो तो यह हो गया फिनोल और दूसरे नंबर पर आगा तो 2-methyl-phenol इसका नाम हो जाएगा अब के बाद तीसरे नंबर पहुंच गया OH जो था पहले पर दूसरे पर एक कोड़नार तीसरे पर CH3 हो गया इसका साधार नाम मेटाक्रिसॉल हो गया ठीक है फिर पर पैराक्रिसॉल हो गया 4-methyl-phenol इसका नाम है बैंजीन के डाइड कोडू डाय ओल ठीक है आफ देखो यह बैंजीन वन ठीडाइए इसका इसका ॡेसनाम हो जाएगा रिसोरंसिन इसका साधार नाम हो गया हुआ मेरे से किलोरेचियों आ इसके बाद कि नाम कर्णल करते इथरों के साधर नाम के उत्वत्ति के लिए एलकिल अथवा एल समूव के नाम को अंग्रेजी गुण माला के अलफावेटिकल करम में अलग लग लिकर अंते में इथर सब्सक्राइब दिखा जाता है साधर नाम के बाद में जैसे हमने लिख दिया उधान एक्जाम पर लेते हैं तो पूर लगन पहले डाई लगा देते हैं जैसे छी इसको मोल देंगे डाई एथिल एथर ठीक है यानिके इथर जो आते हों कहाँ से आते है हाईडरimore गॉर कार्वान से जिनके डाई१र पर मांई आर औ सर्मूब वत हुआ फ़कह प्रतिस्ठाफित होते हैं जहां वहरे आर करम से Worth समूग को इनने में बड़े ऐले समूग को मूल हाइडरो- कार बन philosopher स्वाइच्ठ od तो हमें तो स्मावां नाम तो इसका रिमेठिल एथर आघी पीसे नाम हो जाएगा एक कार्बन कर्बन सुलकर आपने र्णों यह तो एक कार्बन कार्बन को साथ हमें। CH3O, CH2, CH2, CH3 ठीक, इसका साधार नाम जो होगा Methyl N-Propyl Ether है लेकिन इसका जो IPC नाम होगा छोटे के साथ में Oxy लगाना है तो CH3O है, तो CH3 के लिए Meth और O के लिए Oxy, Meth Oxy और Eth, Meth, Pro, तीन कर्वन के लिए Propane तो Meth Oxy, Propane हमारा नाम होगा Number next है C6H5OCH3 तो CH6Kरवन जो एक तरब THOCH3OCH3 THOCH3OCH3 तो कितने कर्वन ग्री रोपले एक साथ में? DO, तो यह हो जागा एथिल फैनिल इथर साधार नाम और एथोक्सी बेंजिन इसका आयूपीसी नाम हो जाएगा जो सबसे छोटा है उसके साथ में उक्सी लगाना है हमें और बाकी को हार्डोकार्बन के सामाने रूफ से लिग देते हैं यह सही है हमारा C6H5O CH2 को होल 6CH3 अब देखो कितने कार्बन होगे 6 तो ब्रेकेट में और एक ब्रेकेट से बार है 7 कार्बन दर है 6 तो इसका साधार नाम जो होगा हेथ तैनल इधर हेफ्तिल किसके लिए लगा है साथ के लिए साथ के लिए हैथ लगाते ना साधार नाम और तो इसका रचिश नाम हो जाएगा वन फिनोक्सी क्योंकि बेंजीन प्रिंग वाल से गलाक साथ जायेगा उक्सिजन क्योंकि इसमें 6 कारबन दर्व दूसरे साइड में साथ है तो C6H5 को कहते हैं फिनोक्सी ठीक है तो वन फिनोक्सी और बाकी दूसरा तरफ सादाना हो हम इसको स्दoney कि अलग कर लेते हैं तो यह क्या अलग होगा हमारा मैठ प्लसोट्री अलग होगा इह मेठोपीं और कितने जुड़ा होँ है प्रोपन से जुड़ा होगा है हमारे सामने हैं CHO CH3 CH3 methyl isopropyl ether यानिके 2-methopropyl ठीक है अब यह देखो C6H5O CH2 CH2 CH3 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 अब क्या करते हैं इसका साधर नाम तो होगा phenyl isopentyl ether अब देखो आई पेस नाम लिखने के लिए क्या करेंगे अब इसको लंबिस रख लागो नाम दो सबसे सीधी संखला चुनाव करदें कार्बन से धर वाली संखला को एक तरफğiी छायकर कितने कार्बन है छह हैं एक तरफ कितनए चार तो चार कार्बन वाली के साथ में syndี जोडैंगे तो जोडली हमने क्या होगे एक मैट प्रोब्यूट तो तो नंबर देंगे तो तीन नंबर में मैथिल जुड़ा है तो यह होगा थ्री मिथोक्स, थ्री मैथिल, ब्यूटोक्सी और क्या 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 है हम, हाइडोकारपन में बैंजीन, इसके बाद नेक्स एक्जामपल है हमारा CH3O, CH2, CH2O, CH3, अब बीच वाले दुनों कारपन को हम नंबर देते है, एक को 1,2 दे लिए, तो 1,2 डाइम इथोक्सी और 2 कारपन वाले को एथेन कहेंगे, 1,2 डाइम इथोक्सी एथेन इसका नाम हो जाएगा, अब यह देखो, अब इसको IEPC की अकोटिंग लिखेंगे, साइक्लिक कमपाउंड हो जाएगा है, 2 पे क्या दवरता होते है, तो पहला नंबर दिया है, और इथर को दूसरा, तो 1,1, sorry, 2 एथोक्सी, क्योंकि एभी से डिके साफसे लिखते है न, 2 एथोक्सी 1,1 डाइम इथिल, क्योंकि इसमें इथोक्सी E से है, मैथिल M से है, तो इसलिए E पहले आएगा, तो 2 एथोक्सी 1,1 और कितने cyclic compound है तो इसको क्या क्यता है cyclohexane इसका आई नाम हो गया इसके बाद है आपको निम्हें कि यहोगी काई पीसी नाम लिखने हैं जैसे हो गया CH3-CH-CL-CH-CH-CH-CH-CH2-OH तो इसका आई पीसी नाम क्या हो गया 4-chloro-2-3-dimethyl-pentane-1-ol दूसरा एक्जामपल है CH3-CH-CH-CH CH3-O-CH2-CH3 ठीक है इसको लिखना है आपको वीडियो को पोस्ट करना है और लिखना है ठीक है इसका सही नाम क्या होगा 2-ethoxy-propane इसके बाद नेक्स एक्जामपल है हमारा benzene के ओपर OH लगा हुआ है CH3 लगे हुए दो साइड में तो इसका नाम हो जाएगा 2-6-diphenyl sorry 2-6 नमबर नेक्स है NO2 और OC2H5 एक्जेम से चुड़ा हुआ है ठीक है पोस्ट करो वीडियो को बनाओ नाम है यह होगा हमारा 1-ethoxy-2-nitro-cyclohexane ठीक है अबने में लिखने है आपको जो आपके सामने चार एक्जामपल है इन चारों के जो है नाम लिखने है और हमें वाटस नाम लिखने है और इनके अंसर यह आई जगने है जो हमारे जीस एक्जामपल नाम जो बनाया है ठीक है पहले एक्जामपल लिखो उसका नाम लिखो कोई दिक्कत हो दो आप पूछ सकते हो थैंक्यू और नेक्स्ट वीडियो को हम आगे कम्प्रिट करेंगे क्योंकि चैप्टर अभी है कम्प्रिट नहीं हुआ है थैंक्यू धन्यवाद मिलते हैं नेक्स्ट नई वीडियो में